हाँ, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज मैं आपको बताता हूँ आप कैसे Deposit Slip पहले से भर के बैंक में पैसा जमा कर सकते हैं। नॉर्मली जब हम बैंक जाते हैं तो वहाँ पर और हमें कैश जमा करना होता है तो स्लिप पहले से भरनी पड़ती है, उसमें अकाउंट नंबर, आपको अमाउंट और दोनों तरफ उसको भरना, उसमें थोड़ा टाइम लगता है और मैम बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट नहीं लगता है वो तरीका। और अगर ऐसा हो कि ये सारी डिटेल्स भर जाएं, आपको केवल अमाउंट डालना हो तो आपका टाइम बचेगा और, और आप जल्दी से बैंक में कैश डिपॉजिट करके आ सकते हैं। तो और कई बार हम अकाउंट नंबर गलत भर देते हैं या कुछ अमाउंट गलत भर देते हैं तो उससे भी गड़बड़ी होती है। तो मैं आपको बता रहा हूँ HDFC bank के बारे में। अगर आप HDFC bank के कस्टमर हैं और HDFC bank की आपके पास नेट बैंकिंग है तो आप इस सुविधा का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप प्री फिल्ड Deposit Slip भर के कैश जमा कर सकते हैं। तो आइए ये कैसे करते हैं मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले अपनी HDFC bank की नेट बैंकिंग में लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे, जैसे आप लॉगिन करेंगे तो आपको ये, आपको ये अकाउंट का अपना डैशबोर्ड दिखेगा। तो डैशबोर्ड में यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको एक रिक्वेस्ट का बटन दिखेगा। रिक्वेस्ट करने पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड Deposit Slip, आपको इस पर क्लिक करना। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। एक तो bank deposit slip, sorry blank deposit जो खाली होगी इसको भर के आप बैंक में जा सकते हैं। दूसरा प्री प्रिंटेड Deposit Slip, इसमें आपका पूरा अकाउंट नंबर और आपका फ़ोन नंबर, आपका पैन नंबर और एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें पहले से भरी हुई होंगी। तो आप यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट करेंगे तो आपको प्री प्रिंटेड Deposit Slip पे क्लिक करना है और यहाँ पे प्लीज़ टर्म्स एंड कंडीशन पे इस पर क्लिक करना है और आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। जैसे ये डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो एक पहले से भरी हुई स्लिप जिस पे कि आपका अकाउंट नंबर छपा होगा आप वो आ जाएगी। आइए देखते हैं इसको एक बार, इस पर क्लिक करें हम, ये देखिए, ये देखिए अब इस पर आपका अकाउंट नंबर, आपका फ़ोन नंबर, आपका पैन नंबर, आपका नाम वगैरह सारा सब कुछ भरा हुआ है। तो ये इसकी दो तरफ, इनफैक्ट इसकी चार कॉपियाँ इसकी हैं। अगर आपको दो बार भरनी है तो आप अगली बार भी जब कभी आपको आ, इसका इस्तेमाल करना है आप कर सकते हैं और डेट आप डाल सकते हैं। तो, तो ये अब आपको सिर्फ इसका प्रिंट निकालना है। तो यहाँ पर आप जो अमाउंट आप जमा करना चाहते हैं वो यहाँ पर डाल दें और शब्दों में और अपने सिग्नेचर यहाँ पे कर दें, तो आपका ये जो अकाउंट नंबर, नाम और काफ़ी काफ़ी आपका समय बच जाता है। आपको, आपको सिर्फ इसका प्रिंट निकालना है और प्रिंट निकाल के आपको इसको जो बची हुई चीज़ें वो भरना है और बैंक में आप जाके अपना कैश जमा कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी सुविधा है ये HDFC bank की, आप इसको ट्राई कर सकते हैं और इसकी मदद ले सकते हैं। Thank you. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इससे आपकी मदद हुई हो, तो इसको लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।